छह mughal बादशाह, इनकी रियल फोटो, एक्चुअल में फोटोग्राफी तो नहीं होती थी उस जमाने में, लेकिन पेंटिंग होती थी। ये सब की पेंटिंग है रियल। सबसे पहले जो दे रखा है यह है बाबर। बाबर जिसका जन्म, हम सबके जन्म की बात कर लेंगे, चौदह सौ तिरासी में हुआ था। ठीक है, चौदह सौ तिरासी में पैदा हुआ था बाबर और मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ तीस में। दूसरी फोटो है हुमायूं की, ये आप देख पा रहे हैं हुमायूं। हुमायूं का जन्म पंद्रह सौ आठ में हुआ था। ये मैं जन्म और मृत्यु बता रहा हूं, कार्यकाल नहीं बता रहा। और मृत्यु पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। तीसरे नंबर पे ये जो फोटो है आप देख पाएंगे, दाढ़ी नहीं है, हिंदुओं वाला लुक है, ये अकबर है। अकबर पंद्रह सौ बयालीस में पैदा हुआ था और सोलह सौ पांच में मृत्यु हुई थी, सोलह सौ पांच तक। चौथी जो फोटो है ये है जहांगीर की। जहांगीर जो कि फिफ्टीन सिक्सटी नाइन में पैदा हुआ था, फिफ्टीन सिक्सटी नाइन में पैदा हुआ था जहांगीर, और मृत्यु होती है सोलह सौ सत्ताईस में। अगली फोटो आप देख पा रहे हैं, ये है mughal बादशाह शाहजहां। शाहजहां फिफ्टीन नाइंटी टू में पैदा हुआ था और मृत्यु हुई थी सोलह सौ छियासठ में। और अगला mughal बादशाह है औरंगजेब। ये इसकी लास्ट के दिनों की पेंटिंग है, काफी बुजुर्ग दिखाई दे रहा है इसमें। औरंगजेब का जन्म हुआ था सोलह सौ अठारह में और मृत्यु हुई थी सत्रह सौ सात, नब्बे साल की उम्र में। अब देखिए कुछ इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन सा mughal बादशाह सोलहवीं शताब्दी में शामिल जो है पैदा नहीं हुआ था। सोलहवीं शताब्दी में पैदा होने वाले mughal बादशाह हैं, यानी पंद्रह सौ समथिंग में चार, हुमायूं, अकबर, जहांगीर और शाहजहां। ये हुआ है सत्रहवीं शताब्दी में और ये हुआ था पंद्रहवीं शताब्दी में, और ये बाकी हुए हैं सोलहवीं शताब्दी में। इस तरीके से भी याद रखना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। अब हम इन सब के मकबरों की बात कर लेते हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी बता दिया था एक बार सारा का सारा, ठीक है। बाबर का मकबरा काबुल में, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में, अकबर का मकबरा आगरा सिकंदरा में, जहांगीर का मकबरा लाहौर में, शाहजहां का मकबरा ताजमहल आगरा में, और औरंगजेब का मकबरा महाराष्ट्र औरंगाबाद में, ठीक है। अब इनमें से केवल ये दो mughal बादशाह ऐसे हैं, ये दो बाबर और जहांगीर। बाबर और जहांगीर, इन दोनों की अगर बात की जाए तो दोनों का मकबरा विदेश में है। और ये दोनों ही ऐसे मुगल बादशाह हैं जिन्होंने अपनी जीवनी खुद लिखी थी, बाबरनामा, तुजुक जहांगीरी। समझ में आ गई बात? ये मुगलों के बारे में वो फैक्ट हैं जो कि आपके सामने मैंने पिक्चर के साथ बताए हैं, जन्म से लेकर के मृत्यु तक। कोई दिक्कत? उम्मीद करता हूं आपको ये फोटो अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक है, अब चलते हैं आगे, कुछ और photos हम देखते हैं मुगलों को लेकर के। ये जो आप फोटो देख पा रहे हैं ये है हुमायूं का मकबरा। ये फोटो है जी हुमायूं के मकबरे की, शायद क्लियर ना दिख रही हो। ये हुमायूं का मकबरा है दिल्ली में, हुमायूं टॉप, हुमायूं का मकबरा। ठीक है, तो इसकी खास बात यह कि दिखता ताजमहल जैसा है, एक्चुअल में ताजमहल जो बाद में बनाया था वो इसी को देख करके बनाया था, इसी को लिया गया था, इसी की कॉपी की गई है। पहली बार संगमरमर यूज किया गया जिस इमारत में, वो है हुमायूं का मकबरा। ठीक है, हुमायूं का मकबरा। उसके बाद ये जो आप फोटो देख पा रहे हैं यही है दूसरा ताजमहल। अब आपको लग रहा होगा उस समय ताजमहल दूसरा कैसे हो गया। अब आप देखिए ये हूबहू ताजमहल जैसा दिखता है, एक्चुअल में ये है बीबी का मकबरा। बीबी का मकबरा। औरंगजेब की पत्नी दिलरास बानो बेगम, औरंगजेब की पत्नी दिलरास बानो बेगम ने कह दिया था पहले ही, देखो ससुर जी ताजमहल बनवा रहे हैं, आप भी मेरे लिए कुछ कर देना। औरंगजेब कंजूस था। औरंगजेब ने कहा ठीक है, पिता ने मम्मी के मरने के बाद बनवाया, आप भी जब जाओगे बनवा दूंगा। ऐसा हो गया था। औरंगजेब की पत्नी की डेथ बहुत जल्दी हो गई थी, ये सोलह सौ सत्तावन में ही मारी गई थी। तब औरंगजेब ने इसकी याद में ये बनवाया था दूसरा ताजमहल। ये ताजमहल जैसा दिखता जरूर है लेकिन ताजमहल है नहीं, ये ताजमहल की आप थर्ड कॉपी मान सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगली ये जो इमारत मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं ये इंडिया में नहीं है। आप वैसे कमेंट करके बता सकते हैं ये कहां पे है। चलो मैं ये बता देता हूं, ये इमारत है लाहौर में, ये इमारत है लाहौर में और ये है जहांगीर का मकबरा। अब देखो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, एकमात्र ऐसा मकबरा जिसमें कोई गुंबद नहीं है, बिना गुंबद वाला मकबरा मुगलों में किसका था? जहांगीर का, जिसका कोई गुंबद नहीं है। चार मीनारें तो हैं लेकिन कोई गुंबद नहीं है। ठीक है, ये किसका मकबरा है? जहांगीर का मकबरा है, लाहौर में है।
उसके बाद बात की जाए, ये है ताजमहल इनसाइड photo, ताजमहल के अंदर की photo. ताजमहल के अंदर ये दो कब्रें हैं, आप देख पाए, ये शाहजहां की कब्र है, ये मुमताज की कब्र है, शाहजहां और मुमताज। आप लोग अगर देखेंगे, चेस खेलते हैं शतरंज, शतरंज में राजा और रानी का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके का ही दिखता है। ये कब्र है इस तरीके से रानी, ये कब्र है इस तरीके से राजा, ठीक है। तो ये शाहजहां की कब्र है और ये मुमताज की कब्र है, दोनों ताजमहल के अंदर दोनों की कब्रें हैं। एक्चुअल में जो मुमताज की कब्र है वो बीच में है, इसके इधर भी एक कब्र की जगह और है। वास्तविकता ये थी कि बनवाया मुमताज के लिए ही था, शाहजहां की कब्र को एडजस्ट किया गया बाद में। शाहजहां की इच्छा थी उसकी कब्र बनेगी काले ताजमहल में, काला ताजमहल बनवा नहीं पाया औरंगजेब ने, उसको कैद कर लिया था। औरंगजेब दिल्ली चला गया, तब उसकी बेटी जहां आरा ने, बड़ी बेटी जहां आरा ने शाहजहां को भी यहीं दफनाया था। और ये ताजमहल की photo है जो कि ड्रोन से ली गई है। ताजमहल यमुना नदी के साउथ में है। तो जी शाहजहां की बेटी इसी रास्ते से, लाल किले से, यमुना के रास्ते से ही ताजमहल में दफनाने के लिए लाई थी शाहजहां की बॉडी को, ठीक है। ये शाहजहां, ये ताजमहल का पीछे का व्यू है। एक्चुअल में ताजमहल का मेन गेट यही था, मेन गेट यही था। हम लोग यहां से जाते हैं ताजमहल को देखने, ये ताजमहल का पीछे का रास्ता है। एक्चुअल में ताजमहल का मेन गेट यही था। तो ये है जी mughal वास्तुकला की, mughal इतिहास की कुछ पिक्चर्स जो आप लोगों ने अच्छे से देख लिए होंगे और समझ लिए होंगे। मुझे बताइए कमेंट करके। अच्छा, गुंबद ये होता है जी, ये इस तरीके का गुंबद जो है वो जहांगीर के मकबरे में नहीं है और वो मकबरा हिंदुस्तान में नहीं है, लाहौर में है। समझ में आ गई होगी बातें, बताइए। चलिए, तो आज हमारा ये चैप्टर खत्म होता है, कोई दिक्कत?